हमिरपुन नगरपरशद एरिया में लोगों को गीला और सूखा कच्रा जलसरंग्षन बारे जागरुक करने के लिए मुहीम के तहट कारेकरम का समापन टाउन होल परिसर में किया गया कारेकरम में नगरपरशद अध्यक्षा, स्लोचना देवी, उपाध्यक्ष, दीप कुमार बजास के अलाबा एयो केल ठाको डिपिपी मुझूद रहे समापन समारों में परधान मत्री आवास्योजना शहरी के तहत अंगीकार में महतपुन योगदान देने बाले लोगों को प्रशस्ती पत्र देकर समानित भी किया गया हमिरपुन नगरपरशद एरिया में लोगों को गीला और सूखा कच्रा जल श्रक्षन के बारे में जागरू करने के लिए मुहीम के तहत कारेकरम का समापन टाउन हॉल परसर में किया गया कारेकरम में नगरपरशद अद्धिक्स स्लोशना देवी उपध्यक्स दीप कुमार बजास के अलावा यो के अल ठाकुर भी मौसूद रहे समापन समरों में प्रदान मंतरी आवास योजना शेहरी के तहत अंगीकार में महतरपून योगदान देने वले लोगों को परशासित पत्तिर देखर सम्मानित किया गया आपको बता दे कि अंगीकार अभियान शेहर में 2019 से शुरू हुआ था और आज इसका समापन हमिरपूर टाउन आहल में किया अभियान के तहत शेहर में स्फाई विवस्ता दुरूस्त बनाने के साथ-साथ गीला और सूखा कच्रा के वारे में जागता लाने के साथ-साथ जल स्रक्षन के लिए वी अभियान के तहत लोगों को जागरूप किया गया है आज हम एक और इवेंट के दुरान कर रहे हैं यो हमिरपुर के लठाकुर ने बताया कि अंगीकार अभियान के तहत शहर में मुहीम चेड़ी गई थी और इसके तहत शहर के सभी बाड़ों में बड़िया से काम हुआ है उन्होंने बताया कि अभियान में शामिल लोगों को नेगर परशित के टॉन हाल में कारेक्रम में समानित किया गया है ये अंगीकार अभियान का समापन समरोग था ये 2 अक्तूबर 2019 से सुरू किया गया था और आज 10 दिसमबर 2020 को इसका समापन समरोग किया गया इस अव्यान का मुख्य उदेश्य लोगों के समाजिक विवार में परिवर्तन लाना था और भविन उदेश्य थे लोगों को जल स्वेक्षन, लाइड्स, बा, गिला, बा, सूख्रा, कच्रा, आदी के बारे में जागरूप करना था के वो गिले, उडे को अलग रखें, सूखे को अलग रखें, दोप्रकार के डस्ट विन प्रियोग करें, हरा बा, निला तो इस अव्यान में आज हमारे स्वस्तत मेट्टी के पददिकारी स्मापन स्वरो में समानित किये गए इसके अतरीक तब बविन संस्थाओं, अस्वताल, बा, मुहले, जो अच्छे सभाई में अच्छे आये हैं, उन्हों सभी के बहां गर्मानित्यों को यहां समानित किया गिया तो अब हमारे लोगों से अपील है कि अपने अपने बाड़ों में जिस तरह सभाई मेंटेन हैं उसी को बनाए रखें तथा गीला वा सूखा पच्छा के लिए अलग अलग उड़ादान रखें समानित करने वconds लोगों ने बताया की नगर परिशद्र ने सफाईय अवियान के तहथ बड़िया काम करने पर समानित किया थे उन्होंने बताय कि सफाई के लिए उबाड में बड़िया बातावन बनाने के लिए पर एस तरह से जारी रहे गे नगर परिशद ने सफाई समन्दी अवार्ड दिया है हमारे को हॉस्पिटल जितने ओन में से फस्पाइज दिया है इनों सफाई के लिए क्योंकि इनोंने कुछ समय पहले अभी डोर टू डोर वो शुरू किया था तो हमने काफी कुछ कोशिश की कि हम हॉस्पिटल के आसपास सफाई रखें हॉस्पिटल के अंदर भी और बाहर भी आगे क्या रहेगा सर्थ आगे हमारा बिलकुल परियास जारी रहेगा कोशिश करते रहेंगे जितना अच्छा स्वच बातावरन हमारे को मिलेगा पेशेंट्स को मिलेगा तो बड़ी जो है जल्दी स्वास्त होंगे प्रपार मंडर की सदस्या अश्वली जगोता ने बताया कि बाजार में नगर परश्चिट के साथ सफाई अबियान में कंदे से कंदा मिला कर काम किया है जिसके लिए सदस्यों को समानित किया गया है उन्होंने खुशी जाहर की है कि नगर परश्चिट की महीम रंग लाई है बहुत सफाई का ध्यान रखा जाता है और आज मुझे इसके लिए समानित किया गया है तो मैं इन सब को बहुत बावारी हूं और हमारा वैसे भी हम सब लोग इसके लिए बहुत अवे रहते हैं कि सफाई का पूरा प्रॉपर ध्यान रखा जाए हर दुपान में डस्विन जाए गया है कोई वैसे तूड़ा तरकड़ा इदर उदर ना फैंकिस चीज का ध्यान रखा जाता है हमेशा खाली जो गांधी चौंक के उपर का हमारा मोहला था उसका सर्वेक्षन किया गया था तो उसको सवच्था में उत्तम पाया गया है तो इसलिए उसको इसका प्रा